नमस्कार, मैं हिमांशु मिश्रा और आप देख रहे हैं 24 की race batayenge sukesh। आज बात करेंगे INDIA गठबंधन में सीट शेयरिंग के फॉर्मूले को लेकर जो तैयारियां हो रही हैं और कहां तक ये तैयारियां पहुंची हैं, खास तौर पे uttar pradesh में इसको लेकर। खबर सामने ये आ रही है कि akhilesh yadav ने, अ, आरएलडी को लेकर 7 सीटें उसका गठबंधन कर लिया है और 7 सीटें अब आरएलडी लड़ेगी। कौन-कौन सी वो सीटें होंगी इसको लेकर धीरे-धीरे करके चीजें सामने आ रही हैं, हालांकि पूरी तरीके से नहीं आ पाई हैं। तो क्या सीट शेयरिंग का फॉर्मूला uttar pradesh में तय हो गया है, इसको लेकर आज बात करेंगे। sukesh जी हमारे साथ मौजूद हैं। sukesh जी, आ, क्या चल रहा है UP में?
आपने कहा कि सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय हो गया है क्या?
हम्म,
तो मोटे तौर पे यह फॉर्मूला तय हो गया। दूसरी बैठक जो है वो फ्रूटफुल थी samajwadi party और congress के बीच। इसी बीच आपको मालूम है कि आरएलडी और सपा की के जो मुखिया हैं उनकी मुलाकात हुई, दोनों की तस्वीरें भी आई और सीट फाइनल हो गई है, सात सीटें वो तय हो गई है।
हम्म, हाँ,
congress के साथ जो बा, बातचीत है वो भी पटरी पे है। मेरी जानकारी में akhilesh yadav को एक बार अशोक गहलोत या मुकुल वासनिक से बात करनी है। कुछ सीटें congress ऐसी चाहती है जिसपे आखिरी फैसला akhilesh yadav को लेना है।
हम्म,
अब ये बातचीत कब होती है ये देखना बाकी है, एक दिन में हो, दो दिन में हो, लेकिन मोटे तौर पे फॉर्मूला तय है। मैं दर्शकों की सुविधा के लिए बता दूं, अ, अभी आप, आपने जो सुना होगा कि सात सीटें आरएलडी लड़ने वाली है।
हम्म,
सीटों की चर्चा भी हुई है, वेस्टर्न UP की आ, सीटें हैं वो, जहां वो स्ट्रांग बताए जाते हैं, जहां samajwadi party को लगता है कि आरएलडी को अपने फोल्ड में रखना जरूरी है। आपको मालूम है कि इसीलिए उन्होंने राज्यसभा की एक सीट जो है वो भी आ, खुद दे दी जयंत चौधरी को।
हाँ, जैन को,
तो कौन कौन सी सीटें हैं? सात सीटें, अस्सी सीटें हैं uttar pradesh में। एक एक करके बताता हूं कि कितने सीटों पे कौन लड़ेगा जो मोटे तौर पे तय हुआ है।
हम्म,
सात सीटें आरएलडी, सीट्स कुछ उसमें हेरफेर हो सकता है।
हम्म,
वेस्टर्न UP की सीटें हैं, बता दी मैंने। congress के साथ एक बार बात करनी है, कुछ सीटें ऐसी हैं जिसपे congress भी लड़ सकती है और आरएलडी भी अपना दावा ठोक रही है। कौन इंपॉर्टेंट हो सकता है? जीत, जीतने वाला कैंडिडेट इंपॉर्टेंट है। तो जो कैंडिडेट है,
अखिलेश क्योंकि ये कह रहे हैं कि जीतना जरूरी है।
ये कोई भी कहेगा कि आप सीटें तय कर लो कि हम इतनी लड़ेंगे और आपके पास जिताऊ उम्मीदवार नहीं है, तो ये एक्सरसाइज फ्रूटफुल एक्सरसाइज नहीं है, ये एक्सरसाइज इन फ्यूटिलिटी कहते हैं इसको।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो कुछ सीटें तय होनी बाकी है। जो आप देख रहे हैं कि सीटें तय हो गई है, सीटें अभी तय नहीं हुई है, सीटों का नंबर तय हो गया आरएलडी के साथ सात सीट। अब मुजफ्फरनगर, बागपत, ये तो उनकी सीटें हैं, वो तो लड़ेंगे, लेकिन मथुरा जैसी सीट है, हाँ, उस पर अभी फाइनल कॉल लिया जाना बाकी है। मथुरा आरएलडी मांग रही है, लेकिन हो सकता है कि एक सरप्राइज कैंडिडेट वहां पे आ जाए, जो जिताऊ कैंडिडेट उनको लगता है उनके गठबंधन को। तो खैर मोटे तौर पे पहले सीट्स बता दूं, सात सीटें आरएलडी, पंद्रह से सत्रह सीटें congress,
हम्म, अच्छा,
ये सीटें कौन सी है एक एक करके बता दूं और उसके बाद फिर आगे बढ़ूंगा कि आ, कितनी सीटें बाकी कैसे बटेंगी।
बिल्कुल।
कुछ शहरी सीटें हैं जैसे बनारस, अब ये जिताऊ सीट नहीं है लेकिन सिंबॉलिक एक प्रेजेंस जरूरी है कि मोदी के खिलाफ कौन लड़ रहा है, तो बनारस की सीट congress मांग रही है, हो सकता है बनारस की सीट उनको मिल जाए।
हम्म। हम्म।
कानपुर शहरी सीट है, कानपुर शिव प्रकाश जायसवाल उनके कद्दावर नेता रहे हैं, केंद्र में मंत्री रहे हैं, तो कानपुर वो लड़ना चाहती है, हो सकता है कानपुर उनके हिस्से में चली जाए। लखनऊ अगेन शहरी सीट है, congress लड़ सकती है। गाजियाबाद congress लड़ सकती है। अमेठी रायबरेली congress लड़ेगी। जो इनिशियल जानकारी है कि अमेठी से rahul gandhi उम्मीदवार हो सकते हैं। मैं फिर से बता दूं कि अमेठी से rahul gandhi उम्मीदवार हो सकते हैं, अमेठी से चुनाव लड़ सकते हैं।
अच्छा।
uttar pradesh congress कमेटी तो चाहती ही है, सपा भी चाहती है कि rahul gandhi वहां से चुनाव लड़ें ताकि एक जोश जो है वो उस INDIA ब्लॉक में आ सके। वेस्टर्न UP की अधिकतर सीटें चूंकि सात में से आरएलडी के हिस्से में गई हैं, तो कुछ सीटें चाहती है congress, वहां कुछ पेच फंसा हुआ है। जैसा मैंने कहा कि उस पर आखिरी फैसला akhilesh yadav को लेना है।
हम्म।
जैसे सहारनपुर की सीट है, सहारनपुर की सीट congress अपने लिए चाहती है, उनके नेता इमरान मसूद जो आ, सपा होते हुए बसपा होते हुए आजकल congress में है, तो वहां मजबूत बताए जाते हैं, लेकिन खतरा इस बात का है कि उनके लड़ने से पोलराइज होंगे वोट्स, तो उनको दिया जाए न दिया जाए, congress की सीट मांग रही है।
हम्म।
अमरोहा की सीट है दानिश अली, बसपा से वो निष्कासित हो चुके हैं, आजकल वो rahul gandhi के साथ घूम रहे हैं, तो अमरोहा की सीट दानिश अली के लिए congress चाहती है।
हम्म।
और कहां लड़ेगी congress? मैंने कहा पंद्रह से सत्रह सीटें congress लड़ सकती है। तो पूर्वांचल की कुछ सीटें हैं, वो सीटें कौन सी हो सकती है? जैसे बांसगांव है,
हम्म।
जैसे कुशीनगर है, जैसे देवरिया है, जैसे महाराजगंज है। अब ये सीटें ऐसी हैं जो जिसपे congress पहले लड़ती रही है, कई बार वो सीट जीती भी है, तो पूर्वांचल की ये सीटें हैं।
हम्म।
जैसे महाराजगंज की सीट वो सुप्रिया श्रीनेत जो उनकी प्रवक्ता है उनके लिए चाहती है, हालांकि सपा चाहती है कि वहां से कोई ओबीसी चुनाव लड़े, इस पे भी फाइनल फैसला लिया जाना है। लेकिन पूर्वांचल की ये सीटें हैं जहां congress की दावेदारी है, हो सकता है उनको ये सीटें मिल जाए। कुछ सीटें बुंदेलखंड की हैं,
हम्म।
जैसे हमीरपुर है, जैसे जालौन है, जैसे झांसी है,
ठीक है।
तो ये सीटें congress को मिल सकती है।
फिर से बता दूं दर्शकों की सुविधा के लिए, जो शहरी सीटें हैं, वाराणसी हो गई, लखनऊ हो गई, कानपुर हो गई, गाजियाबाद हो गई, ये शहरी सीटें हैं।
मेन बड़ी बड़ी सिटी, हम्म,
वेस्टर्न ये बड़ी सीटें हैं और कभी ना कभी कभी ना कभी ऐसी ये ये इन सीटों का समीकरण ऐसा है जिसपे congress जीतती रही है।
बड़ी बड़ी सीटें हैं ये, नामी गिरामी सीटें हैं। हम्म,
पहले बीच में जब एक रिवाइवल हुआ 2009 में तो ये सीटें वो जीती थी, तो इसलिए उस पर अपना हक जमा रही है।
हम्म,
और सपा के पास भी बहुत अच्छे कैंडिडेट्स यहां नहीं है, तो जो सीटें कार्व आउट करके उनके लिए निकाला जा सकता है उसमें ये सीटें हैं। मैंने बता दिया आपको, बुंदेलखंड की हमीरपुर है, जालौन है, झांसी है, पूर्वांचल की बांसगांव है, कुशीनगर है, देवरिया है, महाराजगंज है। ऐसी सीटें हैं जो congress लड़ सकती है। अमेठी, रायबरेली के अलावा जो उनकी आ, ऐसी सीटें हैं जो जिन पे उनका आधिपत्य रहा है। एक चीज और थी जो शुरुआत में चर्चा की गई, 18 कमिश्नरेट है, हर कमिश्नरेट में congress सीट चाहती है ताकि प्रेजेंस रहे।
हम्म, हाँ।
लॉन्ग टर्म प्रेजेंस के लिए यह जरूरी है कि हर कमिश्नरेट में congress का झंडा रहे। इसको क्या मीट किया जा सकता है? क्या मुश्किल लगता है, लेकिन कोशिश की जा रही है कि ऐसा हो जाए। मुश्किल लगता है, मैंने कहा कि जब आप कम सीटों पर लड़ते हो, 15 से 17 सीटें आपके लिए निकाली जा सकती हैं, तो ऐसा मुश्किल लगता है, लेकिन congress ये चाहती है। आगे बढ़िए तो 7 सीटें मैंने बता दी आरएलडी के लिए, 15 से 17 मैंने बता दी congress के लिए।
हम्म,
अब और कौन से पार्टनर्स हो सकते हैं जिनको samajwadi party अपने गठबंधन में रखना चाहेगी? पल्लवी पटेल अनुप्रिया पटेल की बहन है, उन्होंने केशव मौर्य को विधानसभा का चुनाव हराया था और अनुप्रिया पटेल के पैरेलल पल्लवी पटेल को किए जाने की कोशिश है।
हम्म, हम्म,
सोनेलाल पटेल की बेटी है वो, सोनेलाल पटेल की बड़ी पार्टी थी पूर्वांचल में, खासतौर पे जो कुर्मी बाहुल्य सीटें हैं उस पे उनकी पकड़ बताई जाती है।
हम्म,
तो पल्लवी पटेल को भी 1 से 2 सीट दे सकते हैं अखिलेश, जो मेरी जानकारी है।
हम्म।
जनता दल यूनाइटेड, नीतीश कुमार akhilesh yadav से टच में है, क्योंकि वो भी कुर्मी बिरादरी से आते हैं। वेस्टर्न UP में उनका अच्छा खासा प्रभाव है कुर्मी वोटर्स का, <clears throat> तो सिंबॉलिक ये हो सकता है कि नीतीश कुमार को बड़ा नेता बनाकर वो uttar pradesh में प्रचार कर सके, तो uttar pradesh में उनके लिए सीट जरूरी है, तो 2 सीट्स उनको भी दी जा सकती है।
चर्चा तो ये चल रही थी कि वो भी UP से लड़ सकते हैं।
फूलपुर से लड़ने की बात थी, पहले ये फूलपुर सीट congress मांग रही थी, लेकिन congress ने एक तरीके से विड्रॉ कर लिया, वो फूलपुर नहीं लड़ने वाले हैं। अभी तक मेरी जो जानकारी है, बीच में ऐसी चर्चा हुई थी कि नीतीश कुमार शायद फूलपुर से खुद लड़े, लेकिन शायद वो नहीं लड़ेंगे।
फूलपुर तो नहीं, लेकिन कुछ सीटें जनता दल यूनाइटेड चाहती है। मैंने बताया आपको कि दो सीट्स हो सकता है कि जनता दल यूनाइटेड को भी मिल जाए।
हम्म।
महान दल उनके साथ है, अभी तक उनको सीट्स देने की बात तो नहीं है, लेकिन हो सकता है कि सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन के तौर पे एक सीट उनको भी दे दिया जाए। ये ऐसे छोटे-छोटे दल हैं जो अपने अपने इलाके में अपने वोटर्स को की कॉन्स्टिट्यूएंसी को एड्रेस करते हैं।
मतलब टोटल अगर देखा जाए तो 30 सीटें बाकी गठबंधन लड़ेगा और ऑलमोस्ट 50 या फिर उसके आसपास के सीटें।
मैं आ ही रहा था कि सात, सात सीटें जोड़ लीजिए, सात सीटें आरएलडी, पंद्रह से सत्रह सीटें congress, पल्लवी पटेल को एक से दो सीट।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक, एक नाम मैं और बता दूं, अगर वो आरएलडी से चुनाव नहीं लड़ते हैं तो चंद्रशेखर रावण, चंद्रशेखर रावण अगर आरएलडी से नहीं लड़ते हैं तो वो एक सीट सपा चंद्रशेखर रावण के लिए छोड़ सकती है।
हाँ। हम्म।
मैंने बताया जनता यूनाइटेड को दो सीटें मिल सकती हैं, महान दल को भी अगर एक सीट मिल जाती है तो ये संख्या आती है कुल मिलाकर तीस, मतलब सपा पचास के आसपास कॉन्टेस्ट करेगी।
30।
तो
यानी ये तय माना जाए कि बड़े भाई की भूमिका में uttar pradesh में samajwadi party रहने वाली है और बसपा इस गठबंधन में नहीं होने वाली है। ये ए-
नहीं, बसपा रूल्ड आउट है आज की तारीख में।
हम्म,
आपने कहा बड़े भाई की भूमिका में akhilesh yadav होंगे, जाहिर तौर पे वो बड़े भाई की भूमिका में होंगे।
हम्म,
पिछले कुछ समय से बारह से सत्रह तक तो उनकी सरकार थी, हम्म, जो बाईस का चुनाव था उसमें भी उनके उनका वोट परसेंटेज बढ़ा, क्योंकि उनके साथ राजभर, महान दल, ये तमाम पल्लवी पटेल, ये तमाम लोग उनके साथ थे, तो उनका वोट परसेंटेज बढ़ा है, तो उनका क्लेम ज्यादा बनता है।
बिल्कुल। हाँ।
तो ऐसे अगर देखा जाए तो फिर से बता दूं, करीब पचास सीटें सपा और तीस सीटों में ये दूसरे दल हैं जो जिनको एकोमोडेट किया जाएगा, और एक ऐसा कॉम्बिनेशन बनाने की कोशिश होगी जिसमें वो जिताऊ उम्मीदवार उतार सके और वो लड़ते हुए दिखे। ऐसा इसलिए होगा आ, करने की कोशिश है क्योंकि उनको मालूम है कि बसपा जो है वो अलग चुनाव लड़ेगी। बसपा अगर अपना स्ट्रांग होल्ड,
हम्म।
अपने वोट्स अगर उसको समेटने में, उसको रिटेन करने में कामयाब होती है, या कुछ वोट जो bjp की तरफ ड्रिफ्ट कर गया ओवर द इयर्स,
हम्म।
बसपा की चूंकि सर्वाइवल की लड़ाई है, इसलिए सपा को लगता है कि वो चुनाव अगर ठीक से लड़े तो या तो उनके वोटर्स उनको वोट करें या वो पीडीए के फॉर्मूले के तहत सपा में आ जाए। तो बसपा अगर ठीक से चुनाव लड़ती है और सपा का ये गठबंधन अगर कामयाब होता है, क्योंकि वो तमाम छोटे-छोटे दलों को रोप इन करके लड़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो फाइट में, कॉन्टेस्ट में दिखेंगे।
हम्म।
आज की तारीख में uttar pradesh सबसे कमजोर कड़ी है INDIA ब्लॉक के लिए, उसको ठीक करने की कोशिश है, उसको हैमर आउट करके कैसे ठीक किया जाए इसकी कोशिश है। इसलिए जो दूसरी बैठक हुई है उसमें बात बहुत हद तक आगे बढ़ी। मैं फिर से बताऊं कि इस पे फाइनल फैसला, कुछ सीटें जो <coughs> congress की होनी है इस पे फाइनल फैसला akhilesh yadav को लेना है। वो आज कल में हो सकता है मुकुल वासनिक से या अशोक गहलोत से, जो उस कमेटी में है, अलायंस की कमेटी में, ये दोनों बहुत सीजन नेता है, बड़े नेता है congress के, तो उनसे akhilesh yadav बात करेंगे और उसके बाद इसको फाइनल स्वरूप दिया जाएगा।
अच्छा, आखिरी सवाल ये, छोटा सा सवाल कि congress क्या कंफर्टेबल है? ये जो हम लोग फॉर्मूला बता रहे हैं इस वक्त थर्टी फिफ्टी वाला, congress कंफर्टेबल है अभी? मतलब कोई इंटरनल जानकारी?
नहीं, congress अपने लिए सीटें, congress अपने लिए सीटें मांग रही थी। मैंने आपको बताया कि जैसे वो हर कमिश्नरेट में एक सीट चाहते थे प्लस कुछ और, मतलब वो 25 के आसपास सीटें चाहती थी कि 25 तो हमें मिलना ही चाहिए।
हाँ, पच्चीस के आसपास। हम्म।
उनके, उनका फॉर्मूला ये था कि 21 में हम लोग, 9 में हम लोग 21 सीटें जीते थे, तो उसको भी अगर बेंचमार्क माना जाए तो जब आप नेगोशिएशन टेबल पे होते हो तो आप अपना पक्ष रखते हैं।
हम्म। हम्म।
सपा, सपा का कहना था कि आप पुरानी बातें छोड़ दीजिए क्योंकि उसके पास गंगा, उसके बाद गंगा में बहुत पानी बह गया।
बिल्कुल।
14 और 19 ये भी चुनाव आए हैं, 22 का चुनाव भी आया है, तो उसमें congress कहां खड़ी है? तो congress इस मामले में वीक विकेट पे है, तो बड़े भाई की भूमिका में वहां सपा ही है।
हम्म। हम्म।
इसलिए ऐसा लगता है कि congress भी थोड़ा टोन डाउन हुई है।
congress चाहे ना चाहे, लेकिन ये अब तो लगभग लगभग चीजें।
नहीं, ये, ये जब, जब गठबंधन में होते हैं तो आपको चाहना पड़ता है, क्योंकि आपकी, आपकी मजबूरी होती है कि उस गठबंधन को साल्वेज करना है, और congress चूंकि सबसे बड़ी पार्टी है इसलिए, और उसको हकीकत मालूम है कि हम कहां तक चुनाव लड़ सकते हैं।
<laughs> हाँ।
सिर्फ सिंबॉलिक चुनाव लड़ने से नहीं होगा कि अमुक सीट्स के लिए अमुक कैंडिडेट हमारे पास है और इसलिए लड़ा दीजिए।
हम्म। हम्म।
वहां पे बैठ के जब ये गठबंधन की चर्चा होती है तो ये बताया जाता है कि यहाँ पे इतने ओबीसी हैं, यहाँ पे ओबीसी लड़ना चाहिए, इतने यहाँ फॉरवर्ड कास्ट के लोग हैं, यहाँ फॉरवर्ड लड़ना चाहिए, हमारी तरफ से इतने ओबीसी लड़ेंगे तो आपकी तरफ से कुछ फॉरवर्ड लड़ना चाहिए, ताकि ऐसा मैसेज जाए कि हम एक पैन कास्ट का जो कॉम्बिनेशन है वो बना सके।
हम्म। हम्म।
तो ये तमाम चीजें, ये, ये कठिन काम है, और इसलिए कठिन है क्योंकि आपके सामने जो दल है
यानी ये गुणा गणित बैठाना बड़ा कठिन काम भी है। हम्म।
वो अपना लक्ष्य, और कई बार उस लक्ष्य को, कई सीटों पे उस लक्ष्य को उसने पा लिया है कि वो 50% वोट चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में 50% से ज्यादा अगर वोट आते हैं तो आप कितना भी कॉम्बिनेशन बिठा लो, अगर एक दल को जो आपके सामने खड़ा है उसको 50% वोट है तो उसके जीतने की सीधी सीधी, सीधे सीधे चांसेस होते हैं, उसमें कोई if but का सवाल नहीं होता।
बिल्कुल।
इसलिए UP इंपॉर्टेंट है, UP में उनका अश्वमेध यज्ञ रथ रोकना इंपॉर्टेंट है, और इसलिए ये सारी कवायद हो रही है कि कितनी सीटों पे कौन लड़ेगा।
रथ। हम्म, हम्म।
फिर से बता दूं, 15 से 17 congress, 7 पे आरएलडी, पल्लवी पटेल की पार्टी को एक से दो सीटें, चंद्रशेखर रावण एक सीट पे लड़ सकते हैं अगर आरएलडी से वो चुनाव नहीं लड़ते हैं तो। जेडीयू को दो सीटें मिल सकती हैं, महान दल भी एक सीट पा, पा सकती है। <coughs> तो ये संख्या होती है तीस पचास के आसपास सपा अपने उम्मीदवार उतारे।
तो ये है समीकरण uttar pradesh का जो फिलहाल के लिए नजर आ रहा है। सुकेश जी ने पूरी तस्वीर uttar pradesh की साफ कर दी है। तो इस जो ये एक फॉर्मूला बना है इसके तहत अब चुनाव होने वाला है। देखिए कौन क्या कर पाता है। आपको क्या लगता है इस फॉर्मूले से क्या INDIA गठबंधन को uttar pradesh में जगह मिल पाएगी? हमें कमेंट करके बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया।